दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम भक्तों। भक्तों, सुबह की वीडियो में जो हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि बब्रुवाहन की माता का क्या नाम है, तो उसका उत्तर है बब्रुवाहन की माता का नाम चित्रांगदा है। चलिए आज की कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है एक चतुर सांप और मेंढक। आइए कथा श्रवण करें। किसी पर्वत प्रदेश में भूधर नाम का एक वृद्ध सर्प रहा करता था। एक दिन वह विचार करने लगा कि ऐसा क्या उपाय हो सकता है जिससे बिना परिश्रम किए ही उसकी आजीविका चलती रहे। उसके मन में तब एक विचार आया। वह समीप के मेंढकों से भरे तालाब के पास चला गया। वहां पहुंचकर वह बड़ी बेचैनी से इधर उधर घूमने लगा। उसे इस प्रकार घूमते देखकर तालाब के किनारे एक पत्थर पर बैठे मेंढक को आश्चर्य हुआ। तो उसने पूछा, मामा, आज क्या बात है? शाम हो गई है, किंतु तुम भोजन पानी की व्यवस्था नहीं कर रहे हो। सर्प बड़े दुखी मन से कहने लगा, बेटे क्या करूं, मुझे तो अब भोजन की अभिलाषा ही नहीं रह गई है। आज बड़े सवेरे ही मैं भोजन की खोज में निकल पड़ा था। एक सरोवर के तट पर मैंने एक मेंढक को देखा। मैं उसको पकड़ने की सोच ही रहा था कि उसने मुझे देख लिया। समीप ही कुछ साधु ध्यान में लीन थे। वह उनके मध्य जाकर कहीं छिप गया। उसको तो मैंने फिर देखा नहीं, किंतु उसके भ्रम में मैंने एक साधु के पुत्र के अंगूठे को काट लिया। उससे उसकी तत्काल मृत्यु हो गई। उसके पिता को इसका बड़ा दुख हुआ और उस शोकाकुल पिता ने मुझे श्राप देते हुए कहा, दुष्ट, तुमने मेरे पुत्र को बिना किसी अपराध के काटा है। अपने इस अपराध के कारण तुमको मेंढकों का वाहन बनना पड़ेगा। बस तुम लोगों के वाहन बनने के उद्देश्य से ही मैं यहाँ तुम लोगों के पास आया हूँ। मेंढक सर्प से यह बात सुनकर अपने परिजनों के पास गया और उनको भी उसने सर्प की वह बात सुना दी। इस प्रकार एक दूसरे से और दूसरे से तीसरे कानों में जाती ही यह बात सब मेंढकों तक पहुंच गई। उनके राजा मक्कड़ को भी इसका समाचार मिला। उसको यह सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ। सबसे पहले वही सर्प के पास जाकर उसके फन पर चढ़ गया। उसे चढ़ा हुआ देखकर अन्य सभी मेंढक उसके पीठ पर चढ़ गए। सर्प ने किसी को कुछ नहीं कहा। भूधर ने उन्हें भांति भांति के करतब दिखाए। सर्प के कोमल त्वचा के स्पर्श को पाकर मक्कड़ तो बहुत ही प्रसन्न हुआ। इस प्रकार एक दिन निकल गया। दूसरे दिन जब वह उनको बैठाकर चला तो उससे चला नहीं गया। उसको देखकर मक्कड़ ने पूछा, क्या बात है, आज आप चल नहीं पा रहे हैं? हाँ, मैं आज भूखा हूँ, इसलिए चलने में कठिनाई हो रही है।
मक्कड़ बोला, ऐसी क्या बात है, आप साधारण कोटि के छोटे मोटे मेंढकों को खा लिया कीजिए। इस प्रकार वह सर्प नित्य प्रति बिना किसी परिश्रम के अपना भोजन पा गया। किंतु वह मेंढकों का राजा मक्कड़ यह नहीं समझ पाया कि अपने क्षणिक सुख के लिए वह अपने वंश का नाश करने का भागी बन रहा है। सभी मेंढकों को खाने के बाद सर्प ने एक दिन मक्कड़ को भी खा लिया। इस तरह मेंढकों का समूचा वंश ही नष्ट हो गया। दोस्तों, इसलिए कहते हैं कि अपने हितैषियों की रक्षा करने से हमारी भी रक्षा होती है। भक्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।